डाउटनट पर आप पाएं कोटा के बेस्ट और टॉप टीचर्स जैसे NV sir, GB sir, Akanksha ma'am के फ्री वीडियो लेक्चर्स। आज ही डाउनलोड कीजिए Doubtnut app.
Hello everyone, last class में हमने biomolecules को स्टार्ट किया था, जिसमें हमने देखा था biomolecules क्या होते हैं। हमने एनालिसिस की थी उसकी, प्राइमरी एंड सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स पढ़े थे। उसके साथ में हमने पढ़े थे माइक्रोमोलिक्यूल्स कि किस तरीके से यही माइक्रोमोलिक्यूल्स जो हैं वो क्या बनाते हैं, बायो मैक्रोमोलिक्यूल्स बनाते हैं। और आज हम सबसे पहला मैक्रोमोलिक्यूल पढ़ेंगे जो कि है Carbohydrates. तो हम पॉलीसेकेराइड्स पढ़ेंगे। तो लास्ट क्लास में हमने देखा था कि जब हम स्टडी करते हैं कि कैसे लिविंग टिश्यूज में कौन कौन से टाइप ऑफ biomolecules पाए जाते हैं, तो हमने देखा था एक एक्सपेरिमेंट में जिसमें जो फिल्टरेट था वो पास हो गया था नीचे एसिड के संग। तो यहाँ पे जो भी हमको फिल्टरेट मिला था वो एसिड सॉल्यूबल था। और इसी फिल्टरेट में जब इसकी टेस्टिंग हुई तो यहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कंपाउंड्स देखने को मिले। अब एक चीज उनमें कॉमन थी कि जो उनका मॉलिक्यूलर वेट था वो रेंज कर रहा था 18 टू 800 डाल्टन्स अप्रोक्सीमेटली। और जो एसिड सॉल्युबल रेमिनेंट था उसमें फोर टाइप्स के ऑर्गेनिक कंपाउंड्स देखने को मिले। नेमली वो कंपाउंड्स थे प्रोटीन्स, न्यूक्लिक एसिड्स, पॉलीसेकेराइड्स और लिपिड्स। अब हमने ये देख लिया कि ये सब क्या है हमारे बायो मैक्रो मॉलिक्यूल्स। अब हमने इसके पिछली क्लास में माइक्रो मॉलिक्यूल्स भी पढ़े, जिसमें हमने प्रोटीन्स के लिए पढ़ा अमीनो एसिड्स, न्यूक्लिक एसिड्स के लिए हमने शॉर्ट में देखा कि नाइट्रोजनस बेसेस होते हैं, कैसे वो शुगर के संग मिलके न्यूक्लियोसाइड्स बनाते हैं, फिर फर्दर न्यूक्लियोटाइड्स बनते हैं। और हमने लिपिड्स पढ़ा। लिपिड एक मैक्रोमोलिक्यूल है, लेकिन ये क्या है, इसका कोई छोटा सब यूनिट नहीं है, ये एज इट इज ही है। और हमारा फोर्थ है पॉलीसेकेराइड्स, जो हम आज डिटेल में पढ़ेंगे। तो बेसिकली आज हम पढ़ेंगे Carbohydrates, इसके क्या मोनोमर्स होते हैं और ये पॉलीमर कैसा होता है। तो देखो पहले यहाँ पे क्या लिखा है, biomolecules कंपाउंड्स जो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म में फाउंड होते हैं वो दो टाइप के होते हैं। एक जिनका मॉलिक्यूलर वेट लेस देन है 1000 डाल्टन से, they are refers to micromolecules, simply biomolecules, और वही जब मिलके बनाते हैं macromolecules. While those which are found in the acid insoluble fraction वो क्या है, बायो मैक्रोमोलिक्यूल्स। अब क्या बोल रहा है, molecules in the insoluble fraction with exception of lipids are polymeric substances. जैसे मैंने अभी बताया कि ये सब जो मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं जिसमें हमारे प्रोटीन्स आ जाते हैं, न्यूक्लिक एसिड्स आ जाते हैं, Carbohydrates आ जाते हैं, ये क्या है, छोटे-छोटे मोनोमर से बना होता है। लेकिन जो लिपिड्स होते हैं वो फर्दर किसी छोटे मोनोमर से नहीं बना होता, ये एज इट इज बने होते हैं। तो ये छोटे-छोटे मोनोमर से बनके पॉलीमर बन जाते हैं।
लेकिन लिपिड्स कोई पॉलीमेरिक सब्सटेंस नहीं है। फिर हम लिपिड को जिसका मॉलिक्यूलर वेट एक्सीड नहीं करता उसको फिर क्यों बोलते हैं मैक्रोमोलिक्यूल? क्योंकि बेसिकली लिपिड बेशक छोटा छोटा है, लेकिन ऐसे ही वो अरेंज करता है खुद को और बड़े बड़े स्ट्रक्चर्स में बन जाता है। या मैं बोल सकती हूँ कि वो ऐसे ही चेन्स बना बना के अरेंज रहता है। जैसे अगर हम सेल मेम्ब्रेन में देखते हैं तो पूरी लिपिड की चेन होती है। जब हम टिश्यू को ग्राइंड करते हैं और सेल का स्ट्रक्चर डिस्टर्ब करते हैं तो जो सेल मेम्ब्रेन्स हैं और जो भी मेम्ब्रेन है वो पीसेस में टूट जाते हैं और वो वाटर में सॉल्युबल नहीं होते क्योंकि ये अगेन लिपिड से बना है। लिपिड्स क्या है? जैसे मान लो ऑयल है, वाटर में मिक्स नहीं होता, फैट्स है, वाटर में मिक्स नहीं होते, तो इसी वजह से इसलिए ये सब्सटेंसेस अल्टीमेटली वेसिकल्स बना लेते हैं और सेपरेट हो जाते हैं with the acid insoluble pool, और हेंस ये कहाँ रहते हैं? मैक्रोमोलिक्यूल फ्रैक्शन में। तो लिपिड्स को कह सकते हैं कि ये स्ट्रिक्टली मैक्रोमोलिक्यूल नहीं है, बट हाँ कंसिडर किया जाता है। तो क्या हो रहा था, जो हमारा हमने अभी देखा था कि जो भी हमें यहाँ पे मिल रहा था फिल्टरेट में, जो भी चीजें हमें मिल रही थी उसके ऊपर जो रेमिनेंट्स थे, यहाँ पे सारे हमारे हैवी सब्सटेंसेस थे। तो लिपिड वहां पे क्यों रहता है? क्योंकि वो इनसॉल्युबल है, लेकिन स्ट्रिक्टली उसको मैक्रोमोलिक्यूल नहीं बोल सकते। The acid soluble pool represent roughly the cytoplasmic composition. जो नीचे चला गया है फिल्ट्रेट में, उसमें बाकी की कंसंट्रेशन कंपोजिशन हो गई। The macromolecules from cytoplasm and organelles become acid insoluble. वो इनसॉल्युबल रहते हैं, वो ऊपर रह जाते हैं, एसिड के संग सॉल्युबल होके वो नीचे फिल्टरेट के साथ नहीं आते हैं। अब हम स्टार्ट करेंगे पहला मैक्रोमोलिक्यूल। तो पॉलीसेकेराइड्स बेसिकली होते क्या है? इन्हीं को Carbohydrates बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे लिखा भी है ये क्या है, बेसिकली Carbohydrates हैं। तो ये छोटे छोटे शुगर से बना हुआ है, शुगर कंबाइन होते हैं, लॉन्ग चेन्स पॉलीसेकेराइड्स बन जाते हैं और ये शुगर डिफरेंट डिफरेंट टाइप की होती हैं। तो ये जो छोटे छोटे शुगर, ये जो मोनोमर होते हैं, जो ज्वाइन होते हैं मिलके एक पॉलीसेकेराइड बनाते हैं, उसको क्या बोलते हैं? मोनोसेकेराइड। तो जो बिल्डिंग ब्लॉक्स है वो मोनोसेकेराइड है। एग्जाम्पल जो सेल्यूलोज है, सेल्यूलोज भी ग्रुप करके ही बनता है। तो बेसिकली ये एक पॉलीमर है जो किससे बना होता है? जब बहुत सारे मोनोसेकेराइड्स यानी कि ग्लूकोज कंबाइन होते हैं तो सेल्यूलोज बनता है। तो होमोपॉलीमर होता है। वेयर एज यहाँ पे स्टार्च की बात की है, जहां पे स्टार्च का हमें पता है कि जो भी प्लांट है फोटोसिंथेसिस किस फॉर्म में, वो फूड किस फॉर्म में स्टोर होता है, स्टार्च की फॉर्म में होता है। सिमिलरली एनिमल्स में वो ग्लाइकोजन की फॉर्म में होता है। तो यहाँ पे हमारे सबसे पहले दो टाइप के आ जाते हैं पॉलीसेकेराइड। एक जिसको बोलते हैं होमोपॉलीसेकेराइड। अब पॉलीसेकेराइड बना किससे होता है? मोनोसेकेराइड में। तो होमो में एकदम एक ही टाइप का होता है, only one single type of monosaccharide. ठीक है, अब जिसमें हमने एग्जाम्पल देख लिया, एग्जाम्पल क्या हो गया इसमें? सेल्यूलोज। सेल्यूलोज किससे बनता है मिलके? एक ही टाइप का इसमें मोनोसेकेराइड होता है विच इज ग्लूकोज। उसी तरह स्टार्च भी होमो होता है। स्टार्च किसका फूड प्रोडक्ट होता है? प्लांट का। एंड ग्लाइकोजन भी होमो होता है जो कि एनिमल्स के केस में होता है। वेयर एज दूसरी तरफ होते हैं हेटेरोपॉलीसेकेराइड्स जिसमें टू और मोर टाइप के मोनोसेकेराइड्स होते हैं। अब इसमें कौन से एग्जाम्पल आ जाएंगे? जैसे चिटिन, सुक्रोज एक्सेट्रा। सिमिलरली मुझे यहाँ पे क्या दे रखा है? इंसुलिन। इंसुलिन क्या है? ये पॉलीमर होता है फ्रक्टोज का, यानी कि बहुत सारे फ्रक्टोज मिलके इंसुलिन बनाते हैं। तो नेक्स्ट हमने क्या पढ़ा? फ्रक्टोज मिलके क्या बनाता है? इंसुलिन। अब देखो, कोई भी पॉलीसेकेराइड चेन में इन्होंने एग्जांपल ग्लाइकोजन का लिया है, इसके राइट साइड में एक रिड्यूसिंग एंड होता है और इसके लेफ्ट साइड में एक नॉन रिड्यूसिंग एंड होता है। इसमें ब्रांचेस होती हैं। सिमिलरली स्टार्च के बारे में क्या बोला है कि ये एक हेलिकल सेकेंडरी स्ट्रक्चर बनाता है। Starch can hold I two molecules in the helical portion. तो स्टार्च आई टू, अभी देखो स्टार्च आयोडीन की टेस्ट की यहाँ पे बात हो रही है। क्यों आयोडीन टेस्ट हम स्टार्च में करते हैं तो हमें ब्लू ब्लैक कलर मिलता है, तो ये यहाँ पे वही है, वो होल्ड कर देता है इस मॉलिक्यूल्स को और देता है blue black colour. Cellulose does not contain complex cellulose hel, hence जो सेल्यूलोज होता है वो ब्लू ब्लैक कलर नहीं देगा। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे क्या बोल रहा है, हमें दे रखा है कि प्लांट सेल्स जो हैं वो बने होते हैं सेल्यूलोज से, हमको पता है क्योंकि सेल वॉल सेल्यूलोज से बनी होती है। वेयर एज अगर हम सेल वॉल की बात करें तो हमने चिटिन देखा है। चिटिन किसके केस में होता है? फंजाई के केस में होता है। देन पेपर अगेन हमें प्लांट से ही मिलता है, तो उसमें क्या होता है? सेल्यूलोजिक फाइबर ही होता है। There are more complex polysaccharides in nature. अब they have building blocks, amino sugars, मतलब शुगर्स के संग कंबाइन होके अमीनो ग्रुप बनते हैं। तो एक हमें कॉम्प्लिकेटेड बिल्डिंग, जैसे देखो एक अमीनो ग्रुप है और एक शुगर है, तो यहाँ पे दो चीजें जुड़ी हैं, तो हमें कॉम्प्लेक्स पॉलीसेकेराइड्स देखने को मिलते हैं, जैसे ग्लूकोसा अमीन, एन एसिटाइल ग्लूकोसा अमीन। अब एक और चिटिन जैसे मैंने बताया था फंजाई में प्रेजेंट होता है, वो एक्सोस्केलेटन ऑफ आर्थ्रोपोड्स यानी कि इंसेक्ट्स में भी प्रेजेंट होता है। These complex polysaccharides are known as are mostly homopolymers. तो देखो जितने भी ये इस टाइप के कॉम्प्लेक्स पॉलीसेकेराइड्स होते हैं ये ज्यादातर होमोपॉलीमर्स ही होता है, यानी कि इसमें एक ही टाइप का मोनोमर होगा। अब हम फटाफट से सारे के सारे Carbohydrates देख लेते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट जैसे हमने देखा कि मेनली ये बने होते हैं कार्बन से, हाइड्रोजन से एंड फर्दर ऑक्सीजन से, और इनको बोला जाता है सैकेराइड्स। और सैकेराइड्स बेसिकली क्या है? शुगर। तो Carbohydrates का जो बेसिक कंपोनेंट है विच इज शुगर। अब ये शुगर हमने किस किस टाइप्स के देखे? सबसे पहले जिसको हम बोलते हैं मोनोसैकेराइड्स, ठीक है। देन उसके बाद हमने देखा डिराइव्ड मोनोसैकेराइड्स। डिराइव्ड मोनोसैकेराइड्स एक होते हैं हमारे पास ओलिगोसैकेराइड्स। तो ये हमें बुक में नहीं दे रखा, लेकिन हमें पता होना चाहिए नीट पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये तीनों जो शुगर हैं ये है माइक्रोमोलिक्यूल। तो जैसे मैंने आपको बताया था हम डिटेल में पढ़ेंगे अब इसको भी। तो माइक्रोमोलिक्यूल्स इन्हीं सबको मिला के बड़े मॉलिक्यूल्स बनते हैं जिसको पॉलीसेकेराइड्स बोलते हैं। सबसे पहले मोनोसेकेराइड्स। अब हमारे जो बेसिक मोनोसेकेराइड्स हैं विच इज ग्लूकोज, देन हमारे पास आता है राइबोस, फ्रक्टोज। ये क्या है? बेसिक शुगर्स हैं, बेसिक मोनोसेकेराइड्स। अब यहाँ एनसीईआरटी में हमें रिंग स्ट्रक्चर दे रखा है ग्लूकोज का और राइबोस का। इसी तरीके से ओपन स्ट्रक्चर भी होता है। तो ये है नॉर्मल ओपन ब्रांच स्ट्रक्चर। तो ग्लूकोज क्या होता है हमारा C six H twelve O six and ribose होता है हमारा C five H ten O five. Then derived monosaccharides वो होते हैं जो इन्हीं मोनोसेकेराइड से डिराइव्ड होते हैं, जो हमने पढ़ा था कि कॉम्प्लेक्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास आ जाएगा डीऑक्सी शुगर। एग्जाम्पल, जब हम राइबोज शुगर की डीऑक्सीजनेशन करते हैं, जब उसमें हम ऑक्सीजन को रिमूव कर देते हैं तो वो क्या बनता है? डीऑक्सी राइबोज शुगर, जो हमारा डीएनए में होता है। उसी तरीके से अमीनो शुगर, अमीनो जिसमें हम अमीनो ग्रुप ऐड कर देंगे, अगर हम ग्लूकोज में ऐड कर देंगे तो क्या बन जाएगा वो? ग्लूकोसा अमीन।
देन हमारा शुगर एसिड हो जाएगा। अगर इसमें हम एसिड ऐड कर देंगे तो क्या बन जाएगा? ग्लिक्यूरोनिक एसिड। जो हमारा विटामिन सी होता है, एस्कॉर्बिक एसिड, वो भी ऐसे ही मिलता है। देन उसके बाद sugar alcohol, for example mannitol. तो ये हमें पता होना चाहिए कि ये सब जो है mannitol, glucuronic acid, ascorbic acid, ये सब क्या है? डिराइव्ड मोनोसेकेराइड्स हैं। तो ये माइक्रोमोलिक्यूल्स हैं। मैनिटॉल कहाँ प्रेजेंट होता है? ब्राउन एल्गे में, इंपॉर्टेंट। फिर आते हैं ओलिगोसेकेराइड्स। ये वो होते हैं जो कि कंडेंसेशन रिएक्शन से बने होते हैं। अब कंडेंसेशन में क्या होता है, जब दो मॉलिक्यूल्स को साथ में कंबाइन किया जाता है और उसमें लॉस होता है एक वाटर मॉलिक्यूल का, तो उसको बोलते हैं ओलिगोसेकेराइड्स। तो बेसिकली इसमें क्या होगा, जब दो मोनोसेकेराइड्स दो मोनोसेकेराइड्स आपस में लिंक हो जाएंगे, और ये लिंक किससे होते हैं, ये जो बॉन्ड होता है इसको क्या बोलेंगे, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। ठीक है, तो ये अभी बहुत बड़ा पॉलीसेकेराइड नहीं बना है, ये दो मोनोमर्स को मिला के हमने एक ओलिगोसेकेराइड बना दिया। तो ये बॉन्ड जो है ये किसके बीच में बना होता है, अब ये इंपॉर्टेंट है जो हमें पता होना चाहिए, बिटवीन दी एल्डिहाइड या फिर कीटोन, एक ग्रुप का या तो एल्डिहाइड या फिर ketone group of one monosaccharide और दूसरे का अल्कोहल ग्रुप, तो तब जाके बनते हैं ओलिगोसेकेराइड्स। और ये जो रिएक्शन होती है वो कौन सी होती है, डिहाइड्रेशन रिएक्शन। डिपेंडिंग अपॉन कि कितने मोनोसेकेराइड्स ऐड हुए हैं तो वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ओलिसेकेराइड ओलिगोसेकेराइड्स बनाते हैं। जैसे अगर दो ऐड हुए हैं तो वो डाइसेकेराइड बनाएगा। एग्जाम्पल इसका क्या हो जाएगा, सुक्रोज, लैक्टोज। ठीक है, अगर क्या होगा, ट्राइसेकेराइड्स यानी कि तीन हैं, तो एग्जाम्पल कौन से आ गए इसमें, रैफिनोज। अगेन इंपॉर्टेंट, रैफिनोज किससे बना होता है, ये एक ग्लूकोज होगा इसके अंदर, एक फ्रक्टोज होगा और एक गैलेक्टोज होगा। ठीक है, उसके अलावा अगेन ऐसे ही सीरीज चलती रहेगी। अगर और होंगे, चार होंगे तो उसको टेट्रा सैकेराइड्स बोला जाएगा। एग्जाम्पल मैं आपको बता देती हूँ, विच इज स्टैकियोस। तो अगेन पॉलीसेकेराइड्स जब हम पढ़ेंगे, पॉलीसेकेराइड्स तो क्या है, ये कुछ नहीं है, पॉलीमर है जो ग्रुप हो जाते हैं टुगेदर मोनोमर मोनोसेकेराइड्स, तो उनको बोलते हैं पॉलीसेकेराइड्स।
फिर हमने ये देख लिया कि ये जो पॉलीसेकेराइड्स हैं हमारे दो टाइप के हैं, which is hetero and homo. Homo जिसमें एक ही टाइप का होता है, हेट्रो जिसमें दो या दो से ज्यादा टाइप का होता है। तो होमो में कौन से आ जाते हैं, फिर से हम देख लेते हैं सारे example, which is starch. Starch किससे बना होता है? ये ग्लूकोज से बना होता है। अब ग्लूकोज से कैसे बना होता है? ये एक हेलिक्स बनाता है, एक हेलिकल स्ट्रक्चर होता है, it is a secondary structure, तो वो स्टार्च बनाता है। देन दूसरा क्या आया था हमने इसमें देखा था, सेल्यूलोज देखा था। अब सेल्यूलोज भी तो ग्लूकोज से बना हुआ है, लेकिन इसमें क्या डिफरेंस है? ये भी है तो ग्लूकोज, लेकिन ये किसी भी टाइप का हेलिक्स नहीं बनाता। स्टार्च आयोडीन के संग बॉन्ड करता है और ये आयोडीन के संग नहीं बॉन्ड करता। देन हमने यहाँ पे तीसरा कौन सा पढ़ा था, विच इज इन्यूलिन। अब ये इन्यूलिन क्या होता है, सॉरी जिसको मैंने सॉरी इंसुलिन बोल दिया था, ये फ्रक्टोज से बना होता है। अब इसका जो काम है वो स्टोरेज का होता है, ये ट्यूबर्स में प्रेजेंट होता है, ह्यूमन, ह्यूमन में ये मेटाबोलाइज नहीं होता। नेक्स्ट अगर हम देखते हैं हेट्रो में, तो उसमें हमने पढ़ा था, सबसे पहले मैंने आपको बताया था चिटिन। अब इसमें क्या इंपॉर्टेंट है कि ये सेकंड मोस्ट अबंडेंट मॉलिक्यूल है पूरे अर्थ में, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल सबसे बड़ा सेकंड मोस्ट ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है। अब ये भी ग्लूकोज से ही बना है, लेकिन अगेन ये फिर अलग क्यों है, तो ये डिराइव्ड मोनोसेकेराइड से बना होता है, जिस इसमें क्या होता है, नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है, तो नाइट्रोजन कंटेनिंग ग्लूकोज, तो ये किससे बना होगा, N acetyl glucosamine. Next is peptidoglycan, जो कि प्रेजेंट होता है बैक्टीरिया के सेल वॉल में। ये दो ऑल्टरनेट अमीनो शुगर से बना होता है, एक तो हो गया सेम एन एसिटाइल ग्लूकोसाअमीन जैसे हमारा बना होता है चिटिन, और दूसरा क्या होता है इसमें, एन एसिटाइल म्यूरामिक एसिड। तो ये हो गया peptidoglycan. Next is hyaluronic acid, और ये बना होता है डेक्स्ट्रो ग्लूकोरोनिक एसिड। अब आपको मैंने बोला था कि biomolecules आपको एनसीईआरटी से पढ़ना है, तो हम बाहर से क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इसमें क्या है, छोटे-छोटे जो हमें शुगर्स या कोई भी हमें प्रोटीन्स दे रखे हैं एनसीईआरटी में, उसकी डिटेल स्टडी नहीं दे रखी है, तो डेफिनेटली वो चीज हमें बाहर से पढ़नी होगी और वो हम सिंपल क्वेश्चन प्रैक्टिस करके या प्रीवियस ईयर सॉल्व करके भी देख सकते हैं। देन यहाँ पे स्टार्च का भी डिटेल स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। स्टार्च जो कि प्लांट्स में स्टोरेज ऑफ फूड इस फॉर्म में होता है। अब ये दो कंपोनेंट से बना होता है, एक जिसको बोलते हैं अमाइलोज और दूसरा जिसको बोलते हैं अमाइलोपेक्टिन। अब याद रखना, मैंने स्टार्च को बोला था वो एक हेलिक्स स्ट्रक्चर बनाता है। अमाइलोज क्या होता है? अनब्रांच्ड पॉलीमर है, वेयर एज अमाइलोपेक्टिन ब्रांच्ड पॉलीमर होता है। तो अमाइलोज के केस में क्या होता है? ये हेलिकल होता है। हर टर्न में each turn consist of six glucose units. तो बना तो ये ग्लूकोज से ही होता है। इसमें ग्लाइकोसिडिक लिंकेजेस देखने को मिलती है और इसमें एक स्ट्रेट चेन होती है जिसमें 200 से लेकर 1000 ग्लूकोज तक हो सकते हैं। वेयर एज अमाइलोपेक्टिन में क्या होता है, यहाँ पे प्रेजेंट होता है एक ब्रांचिंग पॉइंट, और ये ब्रांचिंग पॉइंट यहाँ पे क्या होती है, one six glycosidic linkage. First and six carbon के बीच में ग्लाइकोसिडिक लिंकेज होती है, जो हमने अभी देखा था, जो बॉन्ड होता है। इसके अलावा Carbohydrates में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है which is reducing sugars and non reducing sugars. अब ये क्या होती हैं? रिड्यूसिंग शुगर के पास होता है फ्री एल्डिहाइड ग्रुप और एक फ्री कीटोनिक ग्रुप, और इन्हीं दोनों की वजह से ये बेनेडिक्ट्स टेस्ट देते हैं, बेनेडिक्ट्स टेस्ट और ऑल्सो फेलिंग टेस्ट। तो ये दोनों ही टेस्ट देते हैं। अब ये टेस्ट किया जाता है जब हमें ग्लूकोज को पता लगाना हो यूरिन के केस में, ग्लूकोज इन यूरिन जब पता लगाना होता है तो ये टेस्ट करते हैं। तो रिड्यूसिंग से याद रख लो कि ये easily C two plus copper ions को रिड्यूस कर सकते हैं कॉपर प्लस आयंस में। अब जितने भी मोनोसेकेराइड्स होते हैं वो रिड्यूसिंग के ही होते हैं। अगर हम नॉन रिड्यूसिंग में देखेंगे तो ये इस टाइप का रिड्यूसिंग नेचर नहीं दिखाएँगे, ना ही ये बेनेडिक्ट्स टेस्ट दिखाते हैं। इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है विच इज सुक्रोज। सुक्रोज जो कि बना होता है किससे? ग्लूकोज से और फ्रक्टोज से। मैंने बताया था कि ये हेट्रो है, ठीक है। अब इसके केस में क्यों ये नॉन रिड्यूसिंग होते हैं? क्योंकि इसमें aldehyde group of glucose and ketone group of fructose, यानी कि इसका एल्डिहाइड और इसका कीटोन ग्रुप, ये आपस में यहाँ से बॉन्ड होता है, इसमें ग्लाइकोसिडिक लिंकेज होती है या बॉन्ड होता है, जिसकी वजह से यहाँ पे फ्री एल्डिहाइड और कीटोन ग्रुप नहीं होता है। तो ये थे हमारे कार्बोहाइड्रेट के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अब नेक्स्ट क्लास में हम दूसरा मैक्रोमोलिक्यूल पढ़ेंगे जो कि होगा प्रोटीन्स। Thank you.